देश की महानगरी मुंबई का बारिश से बुरा हाल है पिछले एक दिन से मुंबई समेट पूरे माहराष्ट में जबरदस्ट बारिश हो रही है जिसकी वजह से जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है लगातार हो रही बारिश की वजह से मुंबई के निचले इलाकों में पानी भर गया है लोगों का घर से बाहर निकलना मुहाल हो गया है वहीं इसका असर मुंबई की ट्राफिक विवस्था पर भी देखने को मिल रहा है मुंबर में जगा जगा जाम से लोग परेशान है देखिए कैसे जल भराब से लोगों का जीना मुहाल हो गया वहीं दूसरी दरफ लोकल ट्रेड को भी रद करना पड़ा जगा जगा बारिश की वज़े से लोग फसे हुए है उधर बारिश का असर हवाई उडान पर भी देखने को मिला जहां अब तक 20 उडानों को रद किया जा चुका है लगातार हो रही मुसलाधार बारिश के कारण मीठी नदी खत्रे के निशान को पार कर गई है देखिए मुंबई एरपोर्ट का बुरा हाल बारिश से बिगड़े हुए हालात को देखते हुए मुंबई ठाने कोंकर समेत कई जगों पर आज स्कूर कॉलेज बंद करने का ऐलान किया गया है मौसम विभाग ने आज भी कई इलाकों में बारिश की चेतावनी दी है अगले 24 घंटे मुंबई के लिए और भारी हो सकते हैं प्रशासन ने लोगों को घर से कम निकलने की हिदायत दी है विभाग का कहना है कि अगर बहुत जरूरी हो तो ही घर से बाहर निकलें मीधी नदी के आसपास के प्षेत्र को भी खाली करा लिया गया है किसी भी हालात से निपटने के लिए अंडियारेफ के साथ साथ भारतिय नेवी ने भी मोर्चा समाल लिया है मौसम विभाग के मताबिक मुंबई में औसतन 15 सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई जबकि थाने पालगर में लगभग 18 सेंटीमीटर और 17 सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई है झालगर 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 बारिश दर्ज की गई है